गाइस स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। तो गाइस इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि how to transfer WordPress website from one hosting to another hosting, कि हमें अपने WordPress website को एक hosting से दूसरे hosting में कैसे ट्रांसफ़र करना है, वो भी गाइस विदाउट डेटा लॉस। तो आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले गाइस हम एक चीज़ यहाँ पे देख लेते हैं कि काफ़ी सारे लोग एक गलती कर लेते हैं जब भी वो अपनी वेबसाइट को माइग्रेट करते हैं या अपनी वेबसाइट को किसी दूसरे hosting में ट्रांसफ़र करते हैं, और वो क्या करते हैं कि गाइस जो हमारा डीएनएस होता है, जैसे गाइस आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि नेम सर्वर, तो लोग क्या करते हैं कि गाइस यहाँ से सबसे पहले वो डीएनएस को हटा देते हैं, यानी कि गाइस यहाँ से रिमूव कर देते हैं। तो गाइस सोचो अगर आप अपने डीएनएस को रिमूव कर देते हैं, नेम सर्वर को गाइस चेंज कर देते हैं, तो आपकी वेबसाइट कैसे ट्रांसफ़र होगा, आपकी वेबसाइट का डेटा तो गाइस सब उड़ जाएगा ना। तो आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले गाइस हम अपने वेबसाइट को ट्रांसफ़र करते हैं और उसके बाद ही गाइस हम अपने वेबसाइट का जो डीएनएस होता है, नेम सर्वर होता है, वो गाइस हमें चेंज करना होता है। तो आज गाइस हम फाइनली स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे कि कैसे हमें अपने WordPress website को एक hosting से दूसरे hosting में ट्रांसफ़र करना है, वो भी गाइस विदाउट डेटा लॉस के। तो आपको गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को गाइस आपको ज़रूर सब्सक्राइब करना है। तो सबसे पहले गाइस हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे जैसे गाइस आप देख पा रहे हैं कि मैंने अपना यहाँ पे एच पैनल को ओपन किया हुआ होस्टिंगर का, यानी कि गाइस सी पैनल के अंदर मैं यहाँ पे हूँ। तो आपको क्या करना है गाइस, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद गाइस आपको ऐड वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। अब ये आपसे पूछेगा कि आपको यहाँ पे वेबसाइट को ऐड करना है या वेबसाइट को गाइस ट्रांसफर करना है। तो गाइस जैसे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आ गया, एक है यहाँ पे क्रिएट ए न्यू वेबसाइट, सेकंड है गाइस यहाँ पे माइग्रेट माई वेबसाइट, और यानी कि हमें अपने वेबसाइट को माइग्रेट करना है, ट्रांसफ़र करना है। तो गाइज आपको यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे गाइज हम यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे, अब आपको गाइज यहाँ पे दिखा दे रहा है कि upload website and transfer website. तो हमें क्या करना है, एक hosting से दूसरे hosting में अपने वेबसाइट को ट्रांसफ़र करना है। तो यहाँ पर गाइज आपको दिखा दे रहा है transfer website, तो हमें गाइज यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक कर देना है। अब गाइज जैसे हमने यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक किया तो अब आपको यहाँ पे दो तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। फर्स्ट मिलता है गाइज यहाँ पे हम वेबसाइट के द्वारा भी अपनी वेबसाइट को ट्रांसफर कर सकते हैं। सेकंड आपको यहाँ पे सी पैनल और थर्ड गाइज आपको यहाँ पे अदर कंट्रोल पैनल। तो गाइज हम यहाँ पे WordPress से भी अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं और सी पैनल से भी गाइज हम यहाँ पे अपनी वेबसाइट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे गाइज आपको दोनों तरफ से बता देता हूँ। तो पहले गाइज यहाँ पे आता है आपको WordPress। तो हमें क्या करना गाइज, यहाँ पे जैसे आपको दिखा दे रहा है गाइज डोमेन डॉट कॉम, तो आपका जो भी डोमेन है, जिस डोमेन को गाइज आप ट्रांसफ़र करने चाहते हैं उस डोमेन को गाइज आपको यहाँ पे डाल देना है। For example digital U K zero seven dot com, मुझे इस वेबसाइट को ट्रांसफ़र करना है। उसके बाद गाइज यहाँ पे है डब्ल्यू पी एडमिन, तो गाइज आपको यहाँ पे डब्ल्यू पी एडमिन को रहने देना है और गाइज आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं।
यानी कि गाइज इसका मतलब होता है कि हमारी जो वेबसाइट है वो किसमें है, डब्ल्यूपी में है, यानी कि WordPress में है। तो आपको गाइज यहाँ पे एडमिन करके लिख देना है, ठीक है। अब है गाइज यहाँ पे आपको दिखा रहा है WordPress यूजर नेम। तो मैं आपको बता देता हूँ कि WordPress user name and WordPress password क्या होता है। तो गाइज जैसे हम गूगल में जाकर अपने WordPress website को लॉगिन करते हैं, तो मैं गाइज यहाँ पे आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है। तो जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया digital U K zero seven dot com और उसके बाद गाइस हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको लॉगिन करेंगे, ठीक है। तो मैंने ये डाल दिया एंड क्लिक किया और क्लिक करने के बाद गाइस जब हम WordPress website को लॉगिन करते हैं तो हमें वहाँ पे WordPress website का यूज़र नेम एंड पासवर्ड देना होता है। तो जैसे गाइस आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये क्या है, WordPress user name and WordPress password. तो जिस वेबसाइट का डेटा हमें दूसरे hosting में ट्रांसफ़र करना है उस वेबसाइट के गाइस आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड देना है। फॉर एग्जांपल मुझे digital UK zero seven website को इस hosting में ट्रांसफ़र करना है, ठीक है, समझ रहे हैं ना आप। तो मुझे क्या करना है गाइस, इस वेबसाइट का digital UK zero seven dot com का user name and password guys मुझे यहाँ पे डाल देना है। तो फॉर एग्जांपल गाइस मैंने यहाँ पे डाल दिया, ये मेरा क्या हो गया यहाँ पे यूज़र नेम हो गया, ठीक है, ये मैंने डाल दिया। तो उसके बाद गाइस यहाँ पे WordPress पासवर्ड, तो जो इसका पासवर्ड होगा वो गाइस आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे मैंने गाइस ये पासवर्ड डाल दिया एंड ये मेरा यहाँ पे पासवर्ड हो गया। उसके बाद गाइस यहाँ पे है कि आपका hosting क्या है, आपका जो ये डोमेन है या आपका जो WordPress है ये कौन से hosting में है। तो जैसे गाइस मैं आपको दिखा रहा कि मेरा है गोडैडी में, तो मैं यहाँ पे गोडैडी को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ पे चेक कनेक्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे गाइस हम यहाँ पे चेक कनेक्शन पे क्लिक करेंगे, ये गाइस यहाँ पे पहले चेक करेगा कि आपका जो ये भी इन्फॉर्मेशन है ये सही है कि गलत है। तो ये जैसे चेक करेगा तो उसके बाद गाइस यहाँ पे ये बता देता है। जैसे गाइस आप यहाँ पे चेक कनेक्शन करेंगे तो आपकी जो WordPress website है वो माइग्रेट के लिए चले जाएगा। यानी कि गाइस यहाँ पे आपको दो या तीन दिन के अंदर आपकी WordPress website माइग्रेट हो जाएगी। जब आपकी WordPress website माइग्रेट हो जाएगी उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, अपने वेबसाइट का ही गाइस आपको चेंज करना है यहाँ पर नेम सर्वर। जैसे गाइस आप देख पा रहे हैं ये यहाँ पे हो गया नेम सर्वर। अभी गाइज यहाँ पे क्या है, hosting का है। और ये अगर आप अपने वेबसाइट को किसी दूसरे hosting में चेंज कर रहे हैं तो आपको उस hosting का गाइज यहाँ पे नेम सर्वर को डाल देना है। यानी कि गाइज हमें यहाँ पे डीएनएस को डाल देना है। जैसे हम यहाँ पे डीएनएस गाइज चेंज करेंगे और चेंज करने के बाद गाइज हमारे WordPress website माइग्रेट हो जाएगी और हमारा सारे वेबसाइट का डेटा दूसरे hosting में गाइज ट्रांसफर हो जाएगा। तो ये गाइज था यहाँ पे WordPress का मेथड, WordPress से हमें कैसे अपने वेबसाइट को ट्रांसफर करना है। सेकंड गाइज यहाँ पे आता है सी पैनल। तो सी पैनल से भी गाइज मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे WordPress का डिटेल डाला वैसे ही गाइज यहाँ पे सी पैनल का भी डिटेल्स हमें डालना होता है। अब जैसे यहाँ पे वेबसाइट टू माइग्रेट, तो जो भी गाइज आपकी वेबसाइट है, तो जैसे गाइज मुझे यहाँ पे करना है डिजिटल UK07, ठीक है, ये मेरे वेबसाइट हो गया। तो आपको यहाँ पे वेबसाइट का नाम डाल देना है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे सी पैनल का यूआरएल दे देना है। जैसे गाइज हमारा क्या है, ये मेरा, मैं फॉर एग्जांपल का बता देता हूँ, ये जैसे गाइज मेरे यहाँ पे क्या है WordPress website का लॉगिन का यूआरएल हो गया। आपको इसे कॉपी करना है एंड गाइज यहाँ पे गाइज आपको डाल देना है। यानी कि गाइज ये मैंने डाला यहाँ पे WordPress website का लॉगिन का, और यहाँ पे गाइस आपको डालना है सी पैनल का लॉगिन का। ये मैंने फॉर एग्जांपल के लिए आपको बताया, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको डाल देना है जिस होस्टिंग में गाइस आपका डोमेन है उस होस्टिंग का गाइस आपका यहाँ पे यूआरएल डाल देना है। उसके बाद गाइस आपको जब अपनी होस्टिंग को आप लॉगिन करते हैं उसका user name and password guys आपको डाल देना है, और उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर देना है। अगर साइट ग्राउंड में है तो साइट ग्राउंड आपको डाल देना है, अगर होस्टिगेटर में है तो होस्टिगेटर गाइस आपको सेलेक्ट कर देना है, एंड उसके बाद गाइस आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो हमारे जो वेबसाइट है वो गाइस यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगी। तो होस्टिंगर में गाइस आप अपनी वेबसाइट को, WordPress website को मैनुअली एंड इजीली गाइस हम वेबसाइट को ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी कि एक होस्टिंग से दूसरे होस्टिंग में हम ट्रांसफर कर सकते हैं। तो आपको गाइज यहाँ पे WordPress से भी कर सकते हैं एंड आप सी पैनल के द्वारा भी गाइज यहाँ पे अपने WordPress website को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आपको गाइज यहाँ पे ट्रांसफ़र करना है। तो गाइज अगर आपको कोई भी डाउट है कमेंट कीजिएगा। इंस्टाग्राम पे भी गाइज आप हमें वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को गाइज यहाँ पे सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड गाइज फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइज आपको अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।